हाई दोस्तो हैप्य वैलन्टाइन डे आज हम बताएंगे वैलन्टाइन डे क्यों मनाया जाता है आजकल बच्चों से लेकर बुरुद ब्यक्ति तब हर कोई वैलन्टाइन डे मनाता है वैलन्टाइन डे हर साल 14 फरवरी को मनाया जाता है वैलन्टाइन डे एक फैसन बन गया लेकिन सायद ही कोई जानता है कि वैलन्टाइन डे क्यों मनाया जाता है वीडियो थोड़ी लंबी होने वाली है तो रिपया करके लास्ट तक देखें ये बात है 270 AD का जब रोम में तीसरे सदी में एक राजा हुआ करता था उस राजा का नाम था क्लॉडियोश वो सुचता थ साधी करने से पूरुष की बुद्धी और सक्ति कतम हो जाता है उसने पूरे देश में कवर पहुचा दिया कि आज से कोई भी अधिकारी या सैनिक साधी नहीं करेगा तब ये बात संत वैलन्टाइन को पता चल जाता है वैलन्टाइन रोम में एक अव्यान चलाती हैं जिस वो च 사건 के फादर बन जाते हैं और अपने और अपने सीसियों में से प्रेमी जूडे की साधी कर आते हैं उस दीन से वो च結果 में आने वाले हर मनस्यों को साधी के लिए प्रेरित करते थे इस तरह उनोंने कई लड़कों और लड़कियों की साधी कराई एक दिन ये बद राज महल में लाने के लिए अपने सेनिको को कहती हैं लेकिन तब तक संड वैलन्टाइन ने कई अधिकारी और सेनिको को साधी करवाया वैलन्टाइन को सेनिको के द्वारा राजा क्लावडियस के पास लाया गया तब राजा क्लावडियस ने वैलन्टाइन को जेल में बंदी बना तब वेलंटाइन इस्वर से प्रतना करते हैं और कुछ समय के बाद गेलर की लड़की देखने लगती है। मिका के लिए एक प्रिम पत्र लिखती हैं और उसके नीचे लिखती हैं फॉर्म यूर वेलंटाइन राजा ना 14 फरवरी साल 29 में संत वेलंटाइन को फासिद दे थी और तब से लेकर आज तक हर साल 14 फरवरी को उन दोनों की याद में वेलंटाइन डे मनाया जाता है।